इस तेलुगू फिल्म ने छोड़ दिया है तीनों की तीनों बॉलिवूड फिल्म को काफी पीछे कार्टिके 2 कैसे पढ़ी आमिर खान, अक्षे कुमार और तापसी पन्नू की फिल्मों पर भारी क्या कह रहा है आखिर बॉक्स ओफिस तेलुगू फिल्म कार्टिके 2 को लेकर जैसी उमीदे की जा रही थी फिल्म उससे भी काफी आगे निकल चुकी है जिस तरह से कार्टिके 2 बॉक्स ओफिस पर प्रॉफिट्स कमा रही है वो कमाल है 13 ओगस्ट को हिंदी में रिलीज हुई ये फिल्म ने पहले वीक के कमपारेजन में डबल नेट कलेक्शन कर लिया है वही थीटर्स में लगी बॉलिवुड फिल्म यानि की रक्षा बंदन, लाल सिंग चड़ा और अब तापसी पन्नू की फिल्म दोबारा भी स्ट्रगल करती दिखाई दे रही है तीनू में से बॉलिवुड की कोई भी फिल्म कार्टिके 2 के वीकेंड कलेक्शन को बीट नहीं कर पाई है फिल्म के हिंदी वर्जिन ने दूसरे वीकेंड के पहले दिन यानि की फ्राइडे को 2.46 क्रोर का नेट कलेक्शन किया था जबकि साटेडे को फिल्म ने तीन क्रोर के उपर का नेट कलेक्शन किया तो वही संडे को फिल्म ने चार क्रोर से उपर का नेट कलेक्शन कमाया है दूसरे वीकेंड में कार्टिके 2 ने 9.57 क्रोर का नेट कलेक्शन किया है क्लियर है कि कार्टिके 2 को लाल सिंग चड़ा और रक्षा बंदन के अच्छे ना चलने का पूरा का पूरा फायदा हुआ है और अब शायद इसलिए ही कार्टिके 2 के स्क्रीन्स और शोस बढ़ा भी दिये गए है देखो ये तो सच है कि इस फिल्म के शो स्टार्टिंग से ही काफी कम रखे गए थे इसलिए तो मैं भी अब जागर इस फिन को देख पाई हूँ यार लेकिन अब हजार से भी जादा स्क्रीन्स पर दिखाई जा रही है कार्टिके 2 लोगों को आपको बता दू कि ओवर्सीज में भी फिल्म काफी अच्छा परफॉर्म कर रही है और वर्ल वाइट 75 क्रोर्स का ग्रॉस कलेक्शन अल्रेडी कर चुकी है वहीं हिंदी फिल्म में बॉक्स ओफिस पर कर रही है काफी स्ट्रगल आमिर खान की फिल्म लाजिंग चडड़ा और रक्षे कुमार की फिल्म रक्षा बंदन के नेट कलेक्शन एक क्रोर के आसपास ही रहे है वीकेंड के दिनों में भी इन फिल्मों को कोई खास फायदा नहीं हुआ है वहीं तापसीपनु की फिल्म दोबारा की बात करें तो उस फिल्म को भी 72 लाक्स की ओपनिंग मिली थी लेकिन अब फिल्म ने 1.24 क्रोर का कलेक्शन कर लिया है मगर अगर इन सभी को कार्तिकेटू के आगे देखा जाए तो कार्तिकेटू की कमाई इससे डबल रही है फिल्म धीरे धीरे बड़े कलेक्शन की ओर बढ़ती जा रही है और हिंदी बेल्ट में एक सब्प्राइस के तौर पर सबके सामने आई है जिन्हें नहीं पता उन्हें बतादू की कार्तिकेटू श्रीकृष्णा की द्वारिका नगरी के सीक्रेट के ऊपर है और उस पर भी बेस्ट है कि श्रीकृष्ण ने जब अपना फिजिकल फॉर्म धरती से छोड़ा था तो उसके बाद क्या हुआ था ये फिल्म हर तरह की ओडियोंस को काफी पसंद आ रही है और इसी के साथ-साथ अगर आपको जानना है मेरा रिव्यू इस फिल्म के ऊपर तो आप E&T Live पर जाकर उसका रिव्यू भी देख सकते है I'm pretty sure that will help you बाकी अभी के लिए इतना ही अब आगे देखते हैं कि ये फिल्म और कौन से नए रिकॉर्ड्स तोड़ती है ऐसे ही और entertainment related updates के लिए आप लोग देखते रही E&T Live और अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे like और share करना बिल्कुल मत भूलिएगा